नमस्कार दोस्तों, 31st January 2020 को Brexit हुआ, यानी United Kingdom European Union से अलग हो गया। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन है Geopolitics में, क्योंकि आपको सोचने पर मजबूर कर देता है nationalism क्या होता है, एक नेशन क्या होता है और एक कंट्री क्या होती है। आइए देखते हैं आज के video में ये Brexit क्या है, क्यों हुआ और इससे क्या असर पड़ता है इन कंट्रीज पर और बाकी दुनिया पर। आइए समझते हैं। पहले तो United Kingdom की खुद की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग है। ये एक ऐसी कंट्री है जो चार कंट्रीज से मिलकर बनी है। मैप देखिए, England, Wales, Scotland और Northern Ireland, ये चार कंट्रीज मिलकर United Kingdom को बनाती हैं, जो कि खुद में भी एक कंट्री है। आप पूछेंगे ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, ये चार अलग-अलग कंट्रीज भी हैं और मिलकर एक कंट्री भी है। ये पॉसिबल है दोस्तों। कुछ मायनों में United Kingdom एक अपनी इकलौती कंट्री है और कुछ मायनों में ये चार अलग-अलग कंट्रीज हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल क्रिकेट में आपने देखा होगा England की अलग टीम होती है, Scotland की अलग टीम होती है, लेकिन ओलंपिक्स में पूरी United Kingdom की एक ही टीम है। सरकार देखी जाए, पार्लियामेंट एक है पूरे United Kingdom का, करेंसी एक है, लेकिन इन सारे चारों कंट्रीज के पास अपने अलग-अलग फ्लैग हैं। इनफैक्ट UK की प्राइम मिनिस्टर की वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि UK एक अ कंट्री विद इन कंट्रीज है। United Kingdom के साइड में है आयरलैंड। आयरलैंड अपनी एक कंप्लीटली इंडिपेंडेंट कंट्री है, UK का पार्ट नहीं है, लेकिन 1922 से पहले ये UK का पार्ट हुआ करता था। ग्रेट Britain की जब हम बात करते हैं तो उसमें आता है England, Wales और Scotland. इसलिए विकीपीडिया पेज पर आप देखोगे तो UK के लिखा हुआ है, ये कहा जाता है इसे United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, लेकिन 1922 से पहले इसे कहा जाता था United Kingdom of Great Britain and Ireland. तो Northern Ireland और आयरलैंड आज के दिन अलग हैं। एक और इंटरेस्टिंग चीज यह है कि Brexit के रेफरेंडम से पहले 2014 में Scotland में रेफरेंडम हुआ था, जहां पर लोगों से पूछा गया था कि क्या आप Scotland को United Kingdom का पार्ट रखना चाहते हैं या फिर Scotland को भी एक इंडिपेंडेंट कंट्री बना देना चाहते हैं आयरलैंड की तरह। तब 55% लोगों ने वोट करके कहा था कि हम Scotland को United Kingdom का पार्ट रखना चाहते हैं। इस चीज को याद रखना क्योंकि ये रेलेवेंट है आगे, Brexit के रेफरेंडम से काफी रिलेटेड है। इस video में मैं आगे बात करूंगा। अब आते हैं European Union पर। Germany, France, Spain, Portugal, Italy और 28 अलग-अलग European countries ने साथ में मिलकर एक यूनियन बनाया जिसे कहते हैं European Union. लेकिन कुछ एस्पेक्ट से अगर आप इसे देखोगे तो ये European Union भी खुद में अपनी एक पूरी कंट्री है, बिल्कुल United Kingdom की तरह। जैसे कि कोई बॉर्डर्स नहीं है इन कंट्रीज के बीच में। उत्तर प्रदेश से बिहार जाने के लिए आपको कोई बॉर्डर चेक्स नहीं होते, आराम से पास कर सकते हो। ऐसे ही आप जर्मनी से फ्रांस भी जा सकते हो, फ्रांस से स्पेन जा सकते हो, स्पेन से पोर्चुगल जा सकते हो। इन सारी कंट्रीज के बीच में कोई बॉर्डर नहीं है। इन सारी कंट्रीज में एक ही करेंसी का इस्तेमाल किया जाता है और वो करेंसी है यूरो।
पूरे European Union का अपना एक पार्लियामेंट भी है अलग। वैसे तो इन सारी कंट्रीज में अपने एक नेशनल पार्लियामेंट्स हैं, लेकिन European Union का भी एक पार्लियामेंट है और इन सारी कंट्रीज में रहने वाले लोग उस यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनकर वोट कर सकते हैं। European Union के पास इतनी अथॉरिटी भी है कि वो रूल्स एंड रेगुलेशन सेट करे जो सारी कंट्रीज को फॉलो करना पड़ेगा जो European Union के अंडर आते हैं। कुछ लोगों को लगता है कि European Union के पास ज्यादा ही पावर है, ये जो डिक्टेट करता है वो हमारी कंट्री को करना पड़ता है और कुछ लोगों को ये पसंद नहीं आता, इसलिए वो European Union के अगेंस्ट है। आप सोचोगे यहां पर कि ये सब कर क्यों रखा है, ये क्या पॉइंट बना ये एक European Union बनाने का, ये बाकी कंट्रीज अलग अलग कंट्रीज बनकर आराम से क्यों नहीं रह सकती, जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सब अलग अलग कंट्रीज हैं, कोई यूनियंस नहीं है इनके बीच में, कुछ नहीं है, ऐसे क्यों नहीं रह लेती वो कंट्रीज? इसके पीछे बहुत इंपॉर्टेंट रीजंस हैं दोस्तों। European Union जब बनाया गया था, इसका मेन पर्पस था पीस को प्रमोट करना इन कंट्रीज के बीच में। ये वर्ल्ड वॉर टू के बाद बनाया गया था और world war one, world war two में आपको पता ही है सारी यूरोपियन कंट्रीज एक दूसरे एक दूसरे से लड़ाई कर रही थी। इनफैक्ट जर्मनी और फ्रांस के बीच में जो दुश्मनी थी ना, वो इंडिया पाकिस्तान के लेवल की दुश्मनी थी। लेकिन वर्ल्ड वॉर टू के बाद, हिटलर के जाने के बाद इन्होंने डिसाइड किया कि बहुत लड़ाई हुई है, अब हमें पीस को प्रमोट करना पड़ेगा और ये पीस तभी मेंटेन किया जा सकता है अगर हम साथ में मिलकर काम करें, एक यूनियन की तरह बनकर काम करें। तो 1950s, 1960s में इन्होंने ट्रेडिंग ओपन करी, अपनी यूनियन बनाए ट्रेडिंग करने के लिए, और धीरे धीरे ये और कंट्रीज इसमें साथ साथ जुड़ती गई, धीरे धीरे ये यूनियन स्ट्रांग बनता गया। फिर इन्होंने 1999 में डिसाइड किया कि हम अपनी एक करेंसी भी बना लेते हैं, और इतना सब एक साथ करने से ना सिर्फ पीस प्रमोट होता है बल्कि वर्ल्ड मैप पर ये एक पावर बन के खड़े हो जाते हैं, एक सुपर पावर बन जाता है European Union, जो ये कंट्रीज अकेले नहीं बन पाती। इकोनॉमिकली भी ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, क्योंकि आप सोचकर देखिए जर्मनी कुछ चीजों में अच्छा है, स्पेन कुछ चीजों में अच्छा है, इटली के खेतों में ऑलिव ऑयल अच्छा मिलता है, ऑस्ट्रिया की पहाड़ियों में मिल्क प्रोडक्ट्स अच्छे मिलते हैं। अगर कोई ट्रेड बैरियर्स नहीं होंगे इन कंट्रीज के बीच में, आसानी से प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज एक्सचेंज हो पाएंगी, तो एक कंट्री की डिसएडवांटेज को कॉम्पनसेट किया जा सकता है दूसरे कंट्री के एडवांटेज के साथ। अब वर्कर्स भी एक कंट्री से दूसरी कंट्री में आसानी से जा सकते हैं और कोई बिजनेस अपना नया खोलना चाहता है तो उसे एक्सेस मिलेगा सारी यूरोपियन कंट्रीज के मार्केट में। अगर आप कंपनी एक जगह खोलते हो तो आसानी से सेम रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं बाकी यूरोपियन कंट्रीज में, तो बहुत बड़ा एडवांटेज मिल रहा है यहाँ पर हर एस्पेक्ट से। लेकिन जो इस यूनियन की स्ट्रेंथ है वही इसकी वीकनेस भी है। अगर आप इतनी सारी कंट्रीज के लिए साथ में एक रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाओगे तो सबको खुश रखना बहुत मुश्किल होता है, डिसएग्रीमेंट्स होंगे। तो काफी हद तक European Union कंट्रीज को अपनी चॉइस देता है, हर चीज में अपनी राय थोपता नहीं है उनके ऊपर। जैसे कि यूरो एज अ करेंसी सबको चॉइस मिली हुई है, अगर आपको euro as a currency use करनी है अपनी कंट्री में करो, नहीं करनी अपनी करेंसी यूज करो। इसीलिए डेनमार्क, पोलैंड, हंगरी जैसी कंट्रीज में यूरो अभी भी नहीं इस्तेमाल किया जाता। शेंगन एरिया में आपको आना है नहीं आना, इसकी भी चॉइस मिली हुई है। लेकिन कुछ चीजों में European Union ने ऐसे रूल्स बनाए जिससे काफी लोग नाराज हो गए, जैसे कि 2015 की रेफ्यूजी क्राइसिस।
European Union ने कहा कि हर यूरोपियन कंट्री को एक फिक्स्ड नंबर ऑफ रेफ्यूजीज अपनी कंट्री के अंदर लेने पड़ेंगे as proportion of their population, और इससे बहुत लोग नाराज हुए। उसके बाद से फीलिंग्स जागने लगी कुछ लोगों के बीच में कि हमें European Union का पार्ट नहीं रहना ताकि हम अपनी कंट्रीज के डिसीजंस खुद ले सकें, हमें नहीं चाहिए अपनी कंट्री के अंदर रेफ्यूजीज, इमिग्रेंट्स नहीं चाहिए। और Britain में काफ़ी दिखा जहाँ पे जो राइट विंग पार्टी है, कंजर्वेटिव पार्टी, उन्होंने इस चीज़ का एडवांटेज उठाया और लोगों को कहा कि हम हम European Union से निकलना चाहते हैं और प्रेशर बनाया गया। कंजर्वेटिव पार्टी के अंदर भी दो फैक्शन थे, एक था कि एक चाहता था कि European Union से अलग होए, एक चाहता था हम नहीं अलग होए। लेकिन जो चाहता था कि हम Brexit करें, European Union से अलग हो जाए इस चीज को लेकर, उसने प्रेशर बनाया और एक रेफरेंडम कराया इस चीज को लेकर। 2016 में UK में Brexit का रेफरेंडम हुआ, जिसमें कि 52% लोगों ने वोट करके कहा कि हम European Union से अलग होना चाहते हैं। इस रेफरेंडम के दौरान एक जबरदस्त प्रोपेगेंडा कैंपेन चलाई गई, बड़े स्केल पर फेक न्यूज फैलाई गई, लोगों को डराया गया, झूठी बातें कही गई, जिससे कि लोग मजबूर हुए Brexit के लिए वोट देने में। इस प्रोपेगेंडा कैंपेन को स्पेसिफिकली मैंने इस video में कवर किया, आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं अगर डिटेल में समझना चाहते हैं तो। लेकिन बात यह थी कि Brexit के लिए वोट कर दिया गया। 2017 की एक स्टडी ने बताया कि जिन लोगों ने Brexit के फेवर में वोट दिया वो ज्यादातर लोग लोअर इनकम ग्रुप से आते थे, अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार थे, रूरल रीजन्स में रहने वाले लोग थे और ज्यादा एज के लोग थे। इन लोगों को डर था कि इमिग्रेंट्स आकर इनकी जॉब छीन लेंगे, इनके लिए जॉब्स नहीं बचेंगी। इसके बाद चार साल तक UK में काफी इंस्टेबिलिटी रही, सरकारें गिरी, सरकारें बनी, लोग डिस्कस कर रहे थे कि किस तरह से एक्चुअली Brexit किया जाए और European Union के साथ बाद में हम क्या ट्रीटी रखेंगे। और 31 January 2020 को एक्चुअली में Brexit हो गया, लेकिन अभी तक ये नेगोशिएट नहीं कर पाए हैं कि एग्जैक्टली क्या ट्रेड एग्रीमेंट्स रहेंगी हमारी European Union के साथ। Brexit के एक बहुत बड़े स्केल पर इफेक्ट्स देखे जाएंगे आने वाले सालों में, लेकिन कुछ चीजों को अभी से ही प्रिडिक्ट किया जा सकता है, जैसे कि European Union से अलग होने पर अब टैरिफ्स लगाए जाएंगे, जो भी इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स होंगे European Union और United Kingdom के बीच में, ट्रेड मुश्किल हो जाएगी। और ये चीज़ एक बहुत बुरी खबर है United Kingdom में रहने वाले लोगों के लिए, क्योंकि वन थर्ड इंपोर्ट्स जो UK करता है वो European Union से आते थे। अब उन पर टैरिफ्स लगेंगे तो वो चीज़ें महंगी हो जाएंगी, तो जो भी चीज़ें इंपोर्ट करता है UK वो UK में रहने वाले लोगों के लिए और महंगी हो जाएंगी। इन जनरल UK की कंपनीज को एक भारी नुकसान सहना पड़ेगा, क्योंकि वो बाकी EU countries में जाकर अब पब्लिक कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए बिडिंग नहीं कर सकते, ना ही वो बाकी EU के मार्केट को एक्सेस कर सकते हैं, ना ही वो बाकी EU के वर्कर्स को अपनी कंपनी में एम्प्लॉय कर सकते हैं। इन सब लॉसेस की वजह से बहुत सी UK की कंपनीज देश छोड़कर भाग गई और European Union में शिफ्ट हो गई या फिर आयरलैंड में शिफ्ट हो गई, क्योंकि आयरलैंड अभी भी European Union का पार्ट है। UK के सिटीजन्स के लिए जॉब्स के पर्सपेक्टिव से भी एक बहुत बड़ा नुकसान है, क्योंकि जब वो EU का पार्ट था तो कोई भी UK का सिटीजन जाके किसी भी यूरोपियन कंट्री में नौकरी ढूंढ सकता था, नौकरी ले सकता था आसानी से, क्योंकि कोई बॉर्डर्स नहीं थे, फ्री मूवमेंट अलाउड थी लोगों के बीच में। लेकिन अब Brexit होने के बाद उनके पास पहले इतनी अपॉर्चुनिटीज होती थी जॉब्स ढूंढने की, अब वो एक कंट्री के अंदर ही सीमित रह जाएंगे। इन सब रीजंस की वजह से एक इमीडिएट इंपैक्ट पड़ा UK की इकोनॉमी पर जब Brexit का वोट हुआ था। 2018 की एक स्टडी ने बताया कि 2.5% जीडीपी का नुकसान हुआ UK की इकोनॉमी पर, 6% से इन्वेस्टमेंट कम हो गई, 1.5% से अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई और 1% से पर कैपिटा इनकम कम हो गया। Scotland के केस पर वापस आते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है क्योंकि अगर आप ध्यान देंगे, मैप देखिए जरा, किन रीजन्स में लोगों ने Brexit रेफरेंडम के दौरान लीव करने को वोट किया और किन रीजन्स में लोगों ने कहा कि नहीं, हम EU का पार्ट बना रहना चाहते हैं। आप देखेंगे Scotland का जो रीजन है वहां पर ओवरवेलमिंग मेजोरिटी लोगों ने कहा था कि हम EU के साथ बने रहना चाहते हैं, लेकिन क्योंकि Scotland एक one of the four countries है United Kingdom में, ओवरऑल जो वोट परसेंटेज गया वो Brexit के फेवर में ही गया, लेकिन Scotland में रहने वाले लोग फिर भी EU के फेवर में थे। अब हो क्या रहा है कि Scotland के लोग नाराज हैं, वो चाहते हैं कि हम एक और रेफरेंडम करें United Kingdom से अलग होने का और EU के साथ जुड़ने का। ऑब्वियसली इस चीज को United Kingdom पसंद नहीं करेगा क्योंकि और भी ज्यादा इकोनॉमिक इफेक्ट पड़ेगा अगर Scotland UK को छोड़ के चला गया तो। अब आप जरा सोचकर देखिए यहां पर जो Scotland के लोग करना चाह रहे हैं, क्या वो एंटी नेशनल है क्योंकि वो UK से अलग होना चाहते हैं, UK के टुकड़े टुकड़े कराना चाहते हैं, क्या वो टुकड़े टुकड़े गैंग का पार्ट है, या फिर वो नेशनलिस्ट हैं क्योंकि वो अपनी कंट्री के बारे में सोच रहे हैं, Scotland के बारे में सोच रहे हैं, स्कॉटिश लोगों के बारे में सोच रहे हैं, या फिर वो इंटरनेशनलिस्ट हैं क्योंकि Scotland EU का पार्ट बनना चाहता है। बताइए जरा कमेंट्स में लिखकर बताइए आपकी क्या राय है यहां पर, क्या ये करना सही है उनके लिए nationalism के पर्सपेक्टिव से, इंटरनेशनलिज्म के पर्सपेक्टिव से, रीजनलिज्म के पर्सपेक्टिव से? मेरी राय में दोस्तों एक चीज बड़ी क्लियर है इस सिचुएशन से, और वो ये है कि हमें इन शब्दों को ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देनी चाहिए। क्या nationalism है, क्या एंटी nationalism है, इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। हमारी कंट्री में इसको ज्यादा ही इंपॉर्टेंस दी जाती है कुछ लोगों के द्वारा। इन रियलिटी एक कंट्री, एक नेशन एक इमेजिनरी चीज है। ग्रुप ऑफ लोग यहां पर मानते हैं कि एक नेशन एग्जिस्ट करता है, एक कंट्री एग्जिस्ट करती है, तो वो नेशन है यहां पर। अगर वो लोग नहीं मानेंगे तो वो नेशन नहीं है वहां पर। तो बेसिकली ये लोगों की इमेजिनेशन पर डिपेंड करता है कि कहां पर एक नेशन है, कहां पर एक नेशन नहीं है। भी उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को शेयर कीजिए, आप मेरे काम को सपोर्ट कर सकते हैं Patreon dot com slash Dhruv Rathee पर या यूट्यूब पर मेंबर बनकर। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में फिर। बहुत बहुत धन्यवाद।